नमस्कात दोस्तों कैसे हो आप लोग अपलोग का बहुत बहुत स्वागत टेकिटीव केस्ट नहीं हैं और इंट्रेस्टिंग वीडियो में तो आई हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ Windows 10 के बारे में आपसे इंस्टॉलेशन थोड़ा सा टफ था विंडोज 7, 8 और 10 के मुकाबले में फिर भी मुशे लगा कि आपको दिखाना चाहिए कि विंडोज 1 कैसे इंस्टॉल करते थे हम लोग उस टाइम पे और अगर बात करें विंडोज 1 के इंटरफेस के बारे में तो विंडोज 1 के इंटर तो दो दोस्तों Windows 1 को यूज़ करने के लिए हमें डाउनलोड करना पड़ेगा एक सॉफ्ट्वेर को इसका नाम है वर्चॉल बॉक्स अब वर्चॉल बॉक्स को इंस्टॉल करके हमें उसमें इंस्टॉल करना पड़ेगा विंडोज 1 वर्चॉल बॉक्स के लिए एक व्म से डाउनलोड कर सकते हो तो डाउनलोड हो चुका है जैसे कि हम भी इसे रन करेंगे तो रन करवाता हूँ मैं इस सौफटर को तो यहां पर अगर कुछ ऐसा ऑप्शन आए तो यह करना है हमें उसके बाद यहां पर नेक्स दबा के इस सौफटर को सिंपली इंस्टॉल कर लेन तो वर्चुल बॉक्स ओपिन होने के बाद कुछ इस तरह का दिखता है अगर कुछ ऐसा मैसे जाए अपके सामने तो फिर सिंपली दबा दिए इग्नोड और यहां पर इग्नोड दबाने के बाद यह है वर्चुल बॉक्स का पूरा सिस्टेम जो की यह इसी तरह का दिखत है दोस्तो दोस्तो गोम इंश्टॉब करने वाले है window वंडोस वन को विंडोस वन को इंस्टॉल्ड करने के लिए सबसे बहélे हमने new वाले option में यहां पे क्लिक करना पड़adows वाक्स में वर्चुल बॉखस में वर्चु बॉक्स मेनेजरे हैं यह जैसा कि मैंने दिखाया था आपको installation complete होने के बाद ऐसा ही कुछ लिखता है हमें interface virtual box का तो यहाँ पे simply new में जाके हमें करना है click और उसके बाद open होगा एक चोड़ा सा option जहाँ पर करना पड़ेगा हमें कुछ configuration अब यहाँ में नाम सबसे पहले पुछा रहा है जिसका जबाब मैं लिखता हूँ यहाँ पे windows 1 यहाँ पे हमारे virtual disk का जो नाम होने वाला है वो है windows 1 तो इसके बाद मैं यहाँ पे tab दबा के इसका type जो है वो चूज कर लोगा उसके बाद मैं यहाँ पे simply create दबा दूँगा create a virtual harddix now यह select करके option मैं यहाँ पे create simply दबा दूँगा और उसके बाद अब उसके बाद हमें harddix type जो है मतलब वर्चॉल डिक्स टाइप वो चूज करने के लिए का जाएगा तो मैं यहाँ पे VHD चूज करूँगा virtual harddix अब उसके बाद दूँगा simply next अब उसके बाद simple एक option आएगा जो कि हमें पूछे का dynamic allotate तकना यहाँ फिक्स्ट स्पेस रखना है तो मैं dynamic रखूँगा यहाँ पे क्योंकि storage बढ़ भी सकता है घड़ भी सकता है फिक्स्ट होगा फिर problem हो सकती है तो मैं dynamic रखके इसे next दबा दूँगा dynamic के लिए allotate उसक करना पड़ेगा तो इसके लिए मैं 2GB तक लेने के लिए तयार हूँ इसके लिए मैं जियादा नहीं लूँगा तो 2GB मैं यहाँ पे चूज करता हूँ और उसके बाद दबा देता हूँ उसके बाद यहाँ पे मैं जो floppy disk है मेरे पास windows का installer का I mean MS-DOS के installer का floppy disk है IMG file का तो वह मैं add करूँगा यहाँ पे click करके तो choose disk मैं अभी click करूँगा और इसके बाद यहाँ से मैं choose कर लूँगा MS-DOS 3.30 का installer IMG file तो यह install करने वाला है MS-DOS को तो मैंने इसे choose कर लिया है अभी आप देख सकते हो यह है तो इसे मैं choose कर लेता हूँ अभी उसके बाद हम लोग setup जो है वो continue करने वाले है तो यह कर दिया मैंने अभी दबाऊंगा simply OK उसके बाद हम लोग setup continue करेंगे या फिर setup run करेंगे दोस्तों तो OK दबा दिया मैंने अभी तो अभी और किसी चीज़ का इंतजा ना करती हुए हम लोग simply start में click कर देंगे तो start में click करने के बाद यहां पे जो है चोटा सा box Oracle का वो open हो जाएगा यह virtual box का चोटा सा box है तो जैसा कि आप देख सकतों यह MS-DOS का installer है 3.30 का तो आए MS-DOS को इंस्टाल करना शुरू करते हैं तो इसके लिए मुझे एक partition बनाना पड़ेगा उसके बाद यहां पे DOS को इंस्टाल करना पड़ेगा उसके बाद ही सिर्फ Windows setup को मैं run करवा पाऊंगा नहीं तो Windows setup रन नहीं होगा तो partition create करने के लिए सब से बहले हमें Ctrl C द अगर no करोगे तो partition create नहीं होगा तो फिर yes दबाता है वाई सिर्फ क्लिक किया मैंने और enter दबाया तो यहां पे एक directory open होगे जो की है A के नाम से तो A drive open होगे तो यहां पे मुझे command दबाना है fdisk fdisk के चलो मैंने दबा दिया और यहां पे इंटर हम यहां पर मिल जाता है चार options पहला है create partition दूसरा है change partition और तीसरा है delete partition और चौता है display तो हमें यहां पर create करना है तो simply हम one दबाएंगे यहां पर one default चूस किया हुआ है इसलिए मैं इंटर दबा देता हूँ one यहां पर आप दे देकार है यहां पर हमें चूस करने के उसे ज़वरत नहीं है क्योंकि वो NEC large DOS partition में convert हो जाएगा हमें सिफ एक normal और simple सा partition चाहिए MSDOS 3.3 के लिए तो उस मामले में हम 3 option को चूस करेंगे 3 option को तो यहां पर जो one है number lock दबा के मैं इसे हटा के 3 कर देता हूँ अभी 3 और उसके primary partition ही चाहिए तो one यहां पर default selected है तो हम दबा देंगे एक जोटा धमाकेदार फिर से तो यहां पर हमें देखने को मिल जाएगा एक और सवाल जिसका जवाब है yes अगर no करेंगे तो फिर partition create नहीं होगा तो फिर हमें simply यहां पर दबाना है enter कुछ भी बिना सोचे तो enter हमने य यहां पर एक और बार हमें enter दबाना है enter दबाने के बाद एक warning मिलेगी अब warning का मतलब यह सारे data को format कर देगा हमाने partition का उसके बाद dos को install करेगा तो इसके लिए हमें यहां पर yes दबाना परेका mandatory purpose में कर no दबाएंगे तो install नहीं होगा तो why दबाना है सिर्फ हमें yes दबाने क Windows का अब यह install होगा हमारे computer में Windows का setup install करने के लिए हमें इसका floppy disk चेंज करना होगा Windows का setup इसके लिए मैं सबसे पहले अपना floppy disk Windows का installer वाला वो select करूंगा और उसके बाद यहां पर यह जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने select किया setup को और उसके बाद यहां पे command लिखना है जो कि हम installation करना चाहते है Windows का तो उस मामले में हमें अगर confirm करना है तो फिर C और अगर quit करना है तो Q दबाना पड़ेगा तो confirm करना है हमें तो इसलिए हमें C दबाना पड़ेगा अभी तो C दबाते हैं हम लोग यहां पे C अब C दबाने के बाद हमारे पास एक और option आता है जहां प करते हुए तो यहां पे simply हम दबाते है इंटर और यहां पे एक और बार एक और question आएगा यहां पे हमारे पास कौन सा mouse है कौन सा graphics adapter है या फिर कौन सा printer है device वह सब यह जानना चाहता है तो Windows के setup को वह सब inform करने के लिए हमें C दबाना पड़े का मतलब continue तो यहां पे हमें C द पाला है mouse हमारे पास है normal सा यहां पे mouse में यूज नहीं करता है यहां पे क्योंकि Windows 1 में ज्यादा तर keyboard में ही काम होता था तो फिर one option को हम लोग चूज करते है जहां पे no printing device no sorry no pointing device है तो one है यहां पे default चूज किया हुआ मैं कोई भी option और चूज नहीं करता यहां पे दबाता ह अगर नहीं black and white चाते तो उस मामले में हमें 4 चूज करना पड़ेगा मेरे मामले में मैं 5 चूज करता हूँ 5 चूज करता हूँ यहां पे one को हटा के 5 कर दिया और अभी दबाता हूँ मैं इंटर अब टाइम है floppy disk करने का built disk नाम का floppy disk है Windows का setup का ही एक पार्ट है तो उसे हम मैं अभी इंसर्ट करना है तो मैं अभी जाओंगा मेरे computer में और वहां से जो मेरा floppy disk है built वाला वह चूज कर लूँगा दोस्तों अब उसके बाद क्या होता है उसके बाद हमारे सामने एक और फर्माइश आती है जो कि है continue का utility disk के लिए तो अभी हम लोग utility disk को भी इंसर्ट करेंगे utility disk का floppy disk मेरे पास इंसर्ट करूंगा मैं और उसके बाद ठीक सेम तरीके से ही हम setup को या फिर installation को continue करेंगे अब utility को चूज करने के बाद यहां पर दबाया मैंने फिस एक बार इंटर यहां पर एक printer हमें सेट करने के लिए कहा जा रहा है तो मैं जल्दी से एक printer सेट कर दीता हूँ दोस्तों इंसर्ट करने के बाद यहां पर simply default no चूज करके हम निकलाएंगे और यहां पर हमें application वाला floppy disk है वह insert करना पड़ेगा यहां पर अभी तो यहां पर application की floppy disk है वह भी मैं यहां पर insert करता हूँ और यहां पर simply disk को चूज करने के बाद simply हम लोग यहां पर C क्लिक करेंगे हमारा जो disk है उसे चूज करता हूँ और उसके बाद simply हम यहां पर दबाएंगे continue को मतलब C को तो दबाने के बाद हो चुका है setup complete अब यहां मुझे फिर से वही हमारा जो dos का setup था dos का installation जो disk था वही insert करना पड़ेगा floppy के रूप में और उसके बाद यह setup मैं complete करके windows को activate यहां पर windows को देख सकूँगा कि कैसा है windows 1 तो यहां पर simply मैं जो floppy है उसे चूज कर लेता हूँ दोस्तों और उसे चूज करने के बाद windows का मतलब dos का floppy चूज करने के बाद यहां पर इंटर अब इंटर दबाने के बाद मैं c drive में चला जाओंगा और उसके बाद यहां पर एक कमांड लिखना है जो कि है win और उसके बाद इंटर दबाते ही हम windows 1 में access कर सकेंगे तो यह है windows 1 दोस्तों मुझे बताईए आपको कैसा लगा है windows 1 कैसा लग रहा है यह देखने को अभी मैं windows 1 का कोई भी feature आपको दिखाने वाला नहीं हूँ इसके बाद में मैं अलग वीडियो बनाऊंगा यह वीडियो तो बहुत हो चुक्री है लंबी यह वीडियो सिफ था installation दिखाने के लिए और एक overview के लिए कि windows 1 कैसा दिखता है इसी तरी किसा हमारे सामने windows 1 आता है डॉस के रूप में जो कि उतना इंप्रेसिव नहीं है अगर हम लोग compare करते हैं windows 7 या फिर windows 10 से windows 1 को तो यह उतना भी बेटर नहीं है लेकिन अगर हम लोग बात करें windows के पहले version के बारे में जैसे कि आप देख सकते हैं 1.01 यह मेरे ख्याल से थमसप था Microsoft की तरफ से हमारे ल देगा और दो यहां पर मैं download links नहीं दे सका windows का जो floppy disk है उन सब का क्योंकि यह हमारा जो वीडियो है शायद delete हो सकता है या फिर हमारे चैनल को इससे effect पर सकता है तो इसलिए मैंने नहीं दिया लेकिन अगर google करो गया आप बड़ी ही आसनी से आपको मिल जाएंगे यह सारी फाइल्स दोस्तों बस अचके लिए वीडियो में बहुत हीज़ी दिकार वीडियो में आप से तक लिए जय हिंद बनने मातरम